नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma ALL HP Notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि अभी की जो ताज़ा खबर Breaking News आई है कि हिमाचल में जो है एक जून से जो है वो बसें, टैक्सियां और निजी गाड़ियां जो है वो चलने वाली हैं। इसके लिए जो है सरकार ने जो है मंजूरी दे दी है। तो इसकी पूरी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं, तो वीडियो पर अंत तक बने रहिए। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है वो साथ में बेल आइकन को दबा लें ताकि आप तक मेरी हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए वीडियो को जो है शुरू करते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि आज की जो है सत्ताईस मई 2020 की अभी की जो अपडेटेड न्यूज़ आई है नौ आठ पे कि एक जून से बिना कर्फ्यू पास के एक से दूसरे ज़िले में चलेंगी टैक्सियाँ और निजी गाड़ियाँ। तो टैक्सियाँ और निजी गाड़ियाँ जो है एक ज़िले से दूसरे ज़िले में चलने वाली हैं एक जून में। तो आगे बताया है कि हिमाचल में बस सेवा के साथ ही एक ज़िले से दूसरे ज़िले के लिए जो है बिना कर्फ्यू पास जो है टैक्सियाँ और निजी गाड़ियाँ जो है एक जून से चलेंगी। हिमाचल कैबिनेट ने असमंजस के बाद इसके बारे में जो है फैसला ले लिया है। कैबिनेट ने शिक्षा विभाग में नियुक्त अंशकालिक जलवाहकों के लिए नियमितीकरण की अवधि को भी एक साल जो है घटा दिया है। अब अंशकालिक जलवाहक चौदह साल की जगह तेरह साल बाद ही नियमित नियमित जो है होंगे। उच्च शिक्षा विभाग और प्रारंभिक शिक्षा महकमे में पच्चीस सौ जलवाहक तैनात हैं। मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर की अध्यक्षता में जो बुधवार को ही राज्य मंत्रिमंडल की बैठक में ये फैसले हुए। प्रदेश सचिवालय में हुई कैबिनेट की बैठक में सभी मंत्री मौजूद रहे। तो आठ पॉइंट इकतीस लाख बच्चों के लिए जो है स्कूल वर्दी की मंजूरी जो है कैबिनेट में मिली है और पैसा खर्च करवाने को मंत्रियों को देंगे जिलों की जिम्मेवारी, बारह हज़ार करोड़ अनखर्चे। तो कैबिनेट बैठक में जो है चौंकाने वाले तथ्य सामने आए कि प्रदेश मैंने प्रदेश में जो है करीब बारह हज़ार करोड़ रुपए जो है विभिन्न विभाग खर्च ही नहीं कर पाए। इस मामले में लोक निर्माण विभाग सबसे पिछड़ी है। कई अन्य विभागों के भी यही हाल है। कैबिनेट की बैठक में यह फैसला लिया गया कि हर जिले में एक एक मंत्री को इसकी निगरानी में लगाया जाएगा कि कहाँ कितना पैसा खर्च हुआ। जल्द ही मंत्रियों को जिम्मेदारी देकर जो है विकास कार्यों का पैसा धरातल पर जो है खर्च किया जाना सुनिश्चित जो है वो किया जाएगा। तो ये जो है आज की कैबिनेट सत्ताईस मई 2020 की जो कैबिनेट बैठक हुई है उसमें जो है ये फैसले लिए गए हैं कि एक जून से जो है कर्फ्यू पास के बिना ही जो है निजी टैक्सियाँ और जो है गाड़ियाँ जो है दौड़ने वाली हैं। तो बसें भी एक जून से जो है वो शुरू होने वाली हैं। तो दोस्तों ये थी अभी की Breaking News. अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करें और दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें ताकि उन तक भी ये वीडियो पहुंच सके। और अभी तक आपने Ankit Verma ALL HP Notification को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें सबसे पहले नोटिफिकेशन पाने के लिए। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।